दोस्तो गर आप भी इशान किशन को एक बैतरीन खिलारी मांते हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर गीजिएगा दोस्तो इशान किशन ने मैदान में आते ही तो ऐसे खतरनाक छगे जड़े के देखकर द्रविट तो क्या हर कोई हैरान रह गया था और कैसे इशान ने मैदान में आते ही मुकाबले को पलेट के रख दिया आपको दिखाएंगे लेकिन उससे पहले आप सबी को क्या लगता है नीचे कमेंट करके हमें जरूर बताईएगा दोस्तो सीरीज के डिसाइडर मुकाबला आखरकार बैंगलोर कैम जिनस्वाम इस्टेडियम में शिरू हो चुका है खैर आपको बता दे शिरुवात अच्छी नहीं थी दोनों ही टीमों के लिए बारिश ने दस्तक दी और ऐसी दस्तक दी के मुकाबले को 19 सोवर का करवा दिया मतलब कि टी 20 नहीं बलकि टी 19 खेला गया खैर दोस्तो सौथ एफरीकी कप्तान टॉस जीच चुके थे और पहले गिंदबाजी भी चुनी थी लेकिन बारिश होने के बाद लगता है कि अंगैर बरसाने के मन से आये थे इशान किशन क्योंकि मैदान में आते ही ऐसी ताबर तोड़ बल्ले बाजी करी के देख कर हर कोई उनका दिवाना हो गया दोस्तो पिछले चार मैचों की तरह रस बार भी टीम की ओपनिंग को करने के लिए मैदान में आयो थे इशान किशन और रुतराज गाईकवड़ दोनों के लड़ियों ने अच्छी शिरुवात करने का सोचा ही होगा लेकिन अच्छा वर्ड शायद इशान किशन को जज़ता नहीं है इसलिए तो दोस्तो उनोंने अच्छी नहीं बहतरीन शिरुवात करने चाही और ऐसी बहतरीन शिरुवात कराई के इसे साउथ एफरीकी गेंदबाज महराज कभी नहीं भूल पाएंगे दोस्तो नजाने क्या सोचकर महराज को पहला ओवर दिया गया स्पिनर गेंदबाज को देखकर इशान किशन का मन ललचा गया और वो खुद को रोक नहीं पाए उन्हें चखके ठोकने से दोस्तो पहली गेंदब पर तो इशान किशन ने कुछ नहीं किया उन्होंने आगे बढ़कर एक और तकड़ा शॉट खेला और गेंद इस बार भी दूसरे स्टंड में जाकर गिरी लगा अतर बैक टू बैक दो छक्के जड़कर है पूरी तरीके से इशन किशन ने सब को हिला कर रख दिया था खास सोर पर गेंदबाज महाराज को जो कि समझ ही नहीं पारे थे कि आखेकार हुआ क्या है एक ही फ्लेश के अंदर दो गेंदो में दो छक्के लग गए थे और ऐसो के वो लिशन किशन ही कर सकते हैं दोस्तों लिशन किशन भले ही 15 रन लगा कर गए हो लेकिन ये दो छक्के हर किसी को याद रहे यहां तक कि द्रविड भी देखकर इन्हें हैरान हो गए थे हलगी टीम की शुरुआ ज्यादा अच्छी नहीं रही लेकिन पंत ने आकर पारी को समाल लिया था परंज दोस्तों लिशन किशन के यह नहीं ताबड तोड छक्कंक आप दसमें से कितने नंबर देंगे नीचे कमेंट करके हमें जरूर पताईएगा और अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारी यूट्यूब चैनल को धन्यवाद